अटल पेंशन योजना साथी भारत सरकार द्वारा, तेजस्वनी और समर्थन के बुढ़ापे की सुरक्षा के लिए भी योजना उपलब्ध है अटल पेंशन योजना अटल पेंशन योजना जी हाँ, अटल पेंशन योजना हर वो भारतिय नागरेक जिसकी आयू 18-40 वर्ष है और उसके पास आधार तथा बैंक में बचत खाता है वो अटल पेंशन योजना का लाब ले सकता है बस 60 वर्ष की आयू तक नियमत रूप से अपनी किष्ट जमा करवाओ और 60 वर्ष से लेकर 6 जीवन भर प्रती महा 1,000 रुपे से लेकर 5,000 रुपे तक पेंशन पाओ बस एक बात का ध्यान रहे जितनी कम आयू में इस योजना में शामिल होगे उतना ही बड़ा लाब मिलेगा अब मान लो कि कोई व्यक्ति 60 वर्ष की आयू से आजीवन 1,000 रुपे प्रती महा की पेंशन पाना चाहता है तो 18 वर्ष की आयू में योजना शुरू करने पर उसे केवल 42 रुपे प्रती महा की किश्ट देनी पड़ेगी जब कि 40 वर्ष की आयू में योजना शुरू करने पर पूरे 291 रुपे देने होगे ठीक इसी तरहे अगर 60 वर्ष की आयू से आजीवन 5,000 रुपे प्रती महा की पेंशन पाना चाहते हो तो 18 वर्ष की आयू में योजना शुरू करने पर केवल 210 रुपे प्रती महा की किश्ट देनी पड़ेगी जब कि 40 वर्ष की आयू में योजना शुरू करने पर 1454 रुपए देने होगे दीदी ये तो आपने बड़ी पते की बात बताई अच्छा दीदी इस योजना में आवी दिन कैसे करते हैं? बहुत आसान है बस अपनी निकटम बैंक की शाखा या बीसी केंद्र में जाओ एक आसान सा फॉर्म भरो और किष्ट के पैसे जमा करने के लिए अपनी सुविधा अनुसार समय चक्र चुनो जैसे की हर महीने या हर तीन महीने या फिर हर छे महीने और बस हो गई तुम्हारी अटल पेंशन योजना शुरू पर दिदी मान लो कि किसी अंचाही वजह से अगर बैंक के खाते में परियाप्त धन नहीं हो और किष्ट ना निकल पाए तो क्या योजना बंध हो जाएगी? अरे नहीं नहीं तुम ये किष्ट अगले महीने बस थोड़े से अतरिक्त शुल के साथ भर सकते हो हाँ और सबसे खास बात तो ये है कि अटल पेंशन योजना तुम्हारे बुढ़ापे का सहारा तो बनती ही है पर तुम्हारे बाद तुम्हारे परिवार का भी पूरा साथ निभाती है मान लो भगवान न करे अगर दुरभाग्यवरश कुछ हो जाता है तो जीवन साथी जिसको ये पेंशन मिलती रहेगी और जीवन साथी की भी मृत्यू के बाद बचा हुआ पैसा परिवार को मिल जाएगा और इन सभी योजनाओं में आप पूरे साल में कभी भी आवेदन कर सकती हैं है ना ये वाकई में फाइदे मंद योजना? हाँ बिटिया वाकई में बहुत बहुत धन्यवाद बिटिया इतने पते की बात बताने के लिए मैं समर्थ से आज ही इन योजनाओं में शामिल होने के लिए आवेदन करने को कहूंगी और हाँ ये लो सवा रुपै घर जाते हुए मेरी तरफ से मंदिर में प्रसाद चड़ा देना क्यों नहीं अम्मा जी बिलकुल चड़ाओंगी